हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपना internet speed कैसे बढ़ा सकते हो। गाइज आज के इस वीडियो में आपको 5G beta APN setting के बारे में बताने वाला हूं, जिसको यूज करके आप लगभग 35 से 40 एमबीपीएस का स्पीड बहुत ही आसानी से पा सकते हो। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको स्पीड टेस्ट करके दिखा देता हूं कि मुझे इस एपीएन सेटिंग से कितना स्पीड मिल रहा है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले स्पीड टेस्ट एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और गाइज यहाँ पे मैं स्क्रॉल करके आपको दिखा देता हूं कि यहाँ पे मैंने मोबाइल डेटा को ऑन कर रखा है, क्योंकि गाइज काफी सारे लोग ये भी बोलते हैं कि हम जो स्पीड टेस्ट करते हैं वो वाईफाई से करते हैं, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने मोबाइल डेटा को ऑन कर रखा है। अब इसके बाद हम गो पे क्लिक करते हैं। तो गाइज हमारा जो internet speed है लगभग 50 एमबीपीएस हमें मिल रहा है और यहाँ पे ये बढ़ भी रहा है, 60 एमबीपीएस हो चुका है। तो दोस्तों इसी तरह आप भी अपने internet speed को बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हो। तो गाइस चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको एपीएन सेटिंग करनी है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों आपको फोन के सेटिंग में जाना है। फोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा SIM card and mobile data का, आपको इस पे क्लिक करना है। अब गाइस आपके फोन में जो भी सिम लगे होंगे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, सिम वन सिम टू। आपको यहाँ से कोई भी एक सिम सेलेक्ट कर लेना है। तो गाइस यहाँ पे मैं जियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम का, आपको इस पे क्लिक करना है। अब गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने एक नया एपीएन क्रिएट कर रखा है जिसका नाम है थंडर 5G X89। तो गाइज इसी एपीएन को आपको अपने फोन में सेट करना है। गाइज मुझे जो स्पीड मिल रही है इसी एपीएन से मिल रही है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे एपीएन को क्रिएट करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा प्लस का। गाइज नया एपीएन क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ प्लस पे क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पे मैं इसी एपीएन पे क्लिक करके आपको बताता हूँ कि कैसे आपको एपीएन को क्रिएट करना है, क्या क्या चीजें इसमें भरनी है। तो यहाँ पे हम इस पे क्लिक कर देते हैं। गाइज जब आप प्लस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे, इसमें आपको काफी सारी चीजें भरनी होती हैं। तो गाइज यहाँ पे आपको सबसे ऊपर नेम का ऑप्शन मिलता है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको डाल देना थंडर 5G X89। Guys यहाँ पे आपको टी और जी एक्स इनको आपको कैपिटल में डालना है। तो गाइज आपको यहाँ पे इस तरह थंडर 5G X89 डाल के ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा एपीएन का, आपको इस पे क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको डाल देना है 5G net, यहाँ पे जी और एन को कैपिटल रखना है।
इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे प्रॉक्सी को नॉट सेट छोड़ देना है, पोर्ट को भी नॉट सेट रहने देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा यूजर नेम का, आपको इस पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको डाल देना है five G bot dot twenty. Guys यहाँ पे आपको जी और बी ओ टी आपको स्मॉल लेटर में लिखना है। इसके बाद आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। अब गाइज यहाँ पे आपको पासवर्ड को नॉट सेट छोड़ देना है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्वर का, आपको इस पे क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको डाल देना है W W dot Google dot com, क्योंकि गाइज हम जो सर्वर यूज करेंगे वो गूगल का यूज करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे इन तीन ऑप्शन को छोड़ देना है, एम एम एस सी को, एम एम एस प्रॉक्सी को और एम एम एस पोर्ट, इनको आपको छोड़ देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे दो ऑप्शन और मिलते हैं, M C C, M N C. दोस्तों ये एरिया कोड होते हैं, इनको आपको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। गाइज अगर आप इनको छेड़ोगे तो आपका जो स्पीड है वो बढ़ने की बजाय घट जाएगा। तो गाइज इसको आपको एज इट इज ऐसे ही छोड़ देना है। अब दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब गाइज यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, P A P, C H A P और गाइज यहाँ पे पी ए पी और सी एच ए पी, यानी चौथे वाले ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एपीएन टाइप का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको डिफॉल्ट पे सेट कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एपीएन प्रोटोकॉल का, आपको इस पे क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको तीसरे वाले ऑप्शन यानी I P V four slash I P V six को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल पे क्लिक करना है और यहाँ भी आपको तीसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है बियरर, आपको इस पे क्लिक करना है। गाइज आपके फोन में यहाँ पे अनस्पेसिफाइड सेलेक्ट होगा, इसको आपको अनटिक कर देना है। इसके बाद आपके फोन में जितने भी बियरर होंगे सभी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। लेकिन गाइज काफी सारे ऐसे भी फोन होते हैं जिनमें मल्टीपल बियरर सपोर्ट नहीं होता है। गाइज अगर आपका फोन मल्टीपल बियरर को सपोर्ट नहीं करता है तो गाइज इस कंडीशन में आपको जीपीआरएस को ओनली सेलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों आपको यहां से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेव का, आपको इस पे क्लिक कर देना है। तो गाइज आपका जो एपीएन सेटिंग है वो कंप्लीट हो जाएगा। और गाइज आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने फोन को एक बार स्विच ऑफ करके ऑन करना है। और गाइज जब आप इंटरनेट चलाओगे तो रॉकेट की तरह आपका इंटरनेट चलेगा। और गाइज मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपका जो internet speed है वो लगभग 50 टू 70% तक जरूर बढ़ जाएगा। तो गाइज कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या ये जो एपीएन सेटिंग है आपके फोन में काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, आपको इस एपीएन सेटिंग से कितना स्पीड मिल रहा है। तो गाइज उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
वेलकम बैक फ्रेंड्स, मेरा नाम है दीपक और आप मुझे देख रहे हो technical solution hub में। दोस्तों, मोबाइल से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम्स जो होती हैं उनके बारे में सारी वीडियोस में बना के डालता हूं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much. Watch my videos and subscribe my channel technical solution hub.